नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास redmi note 11 है या फिर 11 pro है, कोई भी मॉडल है, तो यहाँ पे आप floating window कैसे यूज़ कर सकते हैं। floating window आपको ये एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं तो एक छोटा सा विंडो यहाँ पे आपका मूव हो जाता है आ, कोई भी एप्लीकेशन का, ठीक है। तो floating window होता क्या है, यूज़ कैसे करते हैं, तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। अब यहाँ पे ना इतनी सारी एप्लीकेशन आपकी खुली हुई है जिसको आप नॉर्मली कट कर देते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि एक साथ दो एप्लीकेशन मैं यूज़ कर लूँ, floating window कहते हैं, तो यहाँ पे ना आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और floating window में आप यूज़ कौन सी एप्लीकेशन करना चाहते हैं, तो ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो ये एप्लीकेशन अभी आपके फ़ोन में ऐड हो रखी है। इस पर क्लिक करेंगे ना पेन के निशान पे, तो आपको काफ़ी सारी और भी एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगी जिसे आप ऐड कर सकते हैं floating window के तौर पे, ठीक है। तो जो जो यूज़ करना है करंट टैब में डाल लेंगे और इसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये floating window में ऐड हो गई हैं एप्लीकेशंस। अब ना आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं एक विंडो ये ओपन हो गई है फ्लोटिंग वाली, तो आप यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। और ऐसे करके छोटा करेंगे तो एक वाइब्रेशन सी होगी, तो ये छोटी सी एप्लीकेशन इधर खुल जाएगी और दूसरी एप्लीकेशन साथ में आप यूज़ कर लेंगे, ठीक है, इस टाइप से। बाकी इसको बड़ा करना है तो ऐसे क्लिक करेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा। एक बार और क्लिक करेंगे, ऐसे करके नीचे करेंगे तो ये फुल स्क्रीन में आ जाएगा। अब यहाँ पे बैक करेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है। दोबारा से दिखा देती हूँ। आप इस पे जाएंगे, floating window का ऑप्शन ये रहा और यहाँ पे जो एप्लीकेशन floating window में डालना है आप इस पे क्लिक कर लेंगे और इसको यूज़ कर लेंगे ऐसे करके, ठीक है। तो ये इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे छोटा करना है तो ये कॉर्नर पे ऐसा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और एक वाइब्रेशन सी होगी तो फिर ये छोटा हो जाएगा। और दूसरी एप्लीकेशन खोल लेंगे। रिमूव करने के लिए आप इस पर क्लिक करके और ये जो बार दे रखा है बार को आप ऐसे करके खींचेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा और बैक कर लेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा। तो इस टाइप से floating window use कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।